जय श्री कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं आपको ज्येष्ठ मास की गणेश जी की कहानी सुनाने जा रही हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं ज्येष्ठ मास की गणेश जी की कहानी। प्राचीन समय में पृथ्वी पर पृथु नाम का राजा राज्य करता था। उसके राज्य में जयदेव नाम का एक ब्राह्मण रहता था। ब्राह्मण के चार पुत्र थे और चारों का ही विवाह हो चुका था। सबसे बड़ी पुत्र वधु गणेश चतुर्थी का व्रत करना चाहती थी। इसके लिए बहू ने अपनी सास से आज्ञा मांगी, लेकिन सास ने मना कर दिया। जब भी बहू अपनी बात सास को कहती तो वह मना कर देती। इससे बहू परेशान सी रहने लगी। मन ही मन बहू अपने दुख को गणेश जी को सुनाती। बड़ी बहू का एक लड़का था जो अब विवाह योग्य हो गया था। गणेश जी ने अप्रसन्न होकर उस लड़के को चुरा लिया, जिससे घर में उदासी रहने लगी। बड़ी बहू ने एक बार फिर अपनी सास से विनती की, माँ जी, यदि आपकी अनुमति हो तो मैं गणेश चतुर्थी का व्रत रख लेती हूँ। हो सकता है कि गणेश जी प्रसन्न होकर हम पर कृपा कर दे और हमारा बेटा वापिस आ जाए। सभी जानते हैं कि बुजुर्गों का अपने नाती पोतों से अत्यधिक स्नेह होता है, इसलिए इस बार सास व्रत रखने की आज्ञा दे देती है। बहू गणेश चतुर्थी का व्रत रखती है। इससे गणेश जी प्रसन्न होकर दुबले पतले ब्राह्मण का वेश रखकर जयदेव के घर आ जाते हैं। सास और बहू दोनों मिलकर श्रद्धा व प्रेम से उन्हें भोजन कराती है। गणेश जी ने अपनी कृपा देने के लिए ही ब्राह्मण का वेश बनाया था और अब उनके आशीर्वाद से बड़ी बहू का पुत्र घर वापिस आ जाता है। बोलिए गणेश भगवान की जय। दोस्तों, ये थी ज्येष्ठ मास में कही जाने वाली गणेश जी की कहानी। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों, इस कहानी को रोज ही कहें, इससे अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों। जय श्री कृष्णा दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।